दोस्तों, आज एक बहुत ही नया एक Fraud जो अभी Market में आया है, अब धीरे धीरे आप लोगों तक भी ये पहुंचने वाला है। इस scam के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। यानी कि इस scam का जो नाम है वो Chatting Scam है। अब आप इस नाम से भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आखिर ये scam कैसे होता है। लेकिन आज इस वीडियो में हम टॉपिक टू टॉपिक आपसे बात करने वाले हैं। इस वीडियो में मैं आपको इस पूरे scam के बारे में जानकारी दूंगा। इस वीडियो को हमने चार भागों में डिवाइड किया है। इसमें फर्स्ट नंबर पे हम बात करेंगे कि आखिर ये Chatting Scam है क्या। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे कि इस scam को कैसे किया जाता है, यानी कि इसमें साइबर ठग आपको कैसे फंसाता है। तीसरे नंबर बात करेंगे कि आखिर इसका बचाव हम कैसे कर सकते हैं। और चार नंबर पे जो हम टॉपिक लिया है हमने, उसमें हम अगर इस scam में फंस गए हैं तो अब हमें इस scam से बचना कैसे, यानी कि ये बहुत ही डेंजर किस्म का अपराध है। वैसे अगर बात करें साइबर scam की तो बहुत सारे scam बाजार में आजकल चल रहे हैं। साइबर ठग आपसे किसी न किसी तरीके से ठगी करने का प्रयास करता है, आपसे पैसे लूटने की कोशिश करता है। अब वो आपकी किस्मत है कि आप उस scam से बचते हैं या फिर उस scam में फंस जाते हैं। लेकिन हमारा एक मकसद है आप लोगों को नई-नई जानकारी प्रोवाइड कराकर आप लोगों को अवेयर करना, और उसी के क्रम में आज हम आपको ये जानकारी शेयर कर रहे हैं। अगर आप नए Fraud के बारे में जानना चाहते हो, आप ये चाहते हो कि Sextortion के बाद ये एक नया लेटेस्ट एक Fraud Market में आया है, इस scam में लोगों को कैसे फंसाया जा रहा है, फिर उनसे कितने पैसे और कैसे पैसे लिए जा रहे हैं, वो सारी जानकारी इस वीडियो में मैंने आपको शेयर की है। इस वीडियो को अगर आप देखते हैं तो भविष्य में मैं आपको इस चीज़ को लेकर निश्चिंत करता हूं कि आप इस scam में कभी नहीं फंसेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel education for Bharat में, और मैं हूं आपका दोस्त बी के तिवारी। इस scam की अगर सबसे पहले बात करें कि ये scam होता कैसे है और इस scam में क्या होता है, तो ये एक Chatting Scam है जिसके नाम से ही आप समझ गए होंगे कि ये पूरा एक chat के माध्यम से scam किया जाता है। इसमें साइबर क्रिमिनल क्या करता है, आपके साथ एक मैसेज भेजता है आपके व्हाट्सएप नंबर पर। हो सकता है कि आपको फेसबुक पर भी भेज सकता है, हो सकता है कि आपको इंस्टाग्राम पर भी भेज सकता है। यानी कि सेम तरीका वही है, लेकिन इसमें कुछ चेंज किया है। यानी जो Sextortion का अपराध अभी तक चल रहा था उसमें आपके सामने एक लड़की की रिक्वेस्ट आती थी और फिर वो आपसे बात करती थी, एक दो मैसेज करने के बाद ही वो आपको video call के लिए तैयार कर लेती थी। लेकिन इस scam में जो भिन्नता है वो यह है कि इसमें video call नहीं होता है, इसमें सिर्फ चैटिंग होती है। अब ये Chatting Scam कैसे हो रहा है वो मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन कर रहा हूं, आप इसको अच्छे से समझिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को पहले एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को लाइक भी कर दें, जिससे हमारा एक मनोबल बढ़ता है और हम नई-नई जानकारी ढूंढकर या फिर हम जानकारी प्राप्त कर कर आप लोगों को सही टाइम पर वो जानकारी शेयर करते हैं, जिससे आप लोगों का भला होता है।
अगर इस scam की बात करें, ये scam भी एक लड़की के नाम से ही किया जा रहा है। इसमें या तो लड़की फेसबुक की आईडी बना लेती है या इंस्टाग्राम की आईडी बना लेती है, या फिर हो सकता है कि आपके पास डायरेक्ट भी मैसेज आ सकता है। इस मैसेज में क्या होता है कि एक लड़की आपसे बात करती है और वो आपको सबसे पहले एक मैसेज करेगी, हेलो हाय, कैसे हैं आप। आप उसको देखोगे कि यार ये मैसेज किसका आया, तो उसका आप रिप्लाई जरूर दोगे, और ये हर व्यक्ति देता है, क्योंकि जब भी कोई अननोन पर्सन का मैसेज जब किसी व्यक्ति के पास आएगा तो सबसे पहले ये चेक करता है कि प्रोफाइल पे फोटो किसका लगा हुआ है। जब आप प्रोफाइल पे फोटो चेक करोगे तो आपको एक लड़की का फोटो दिखेगा, तो आप भी देखोगे कि यार कौन है, क्योंकि आपका वो परिचित नहीं है, आप उसको जानते नहीं हो, आपने वो फर्स्ट टाइम फोटो देखा है, तो आप उससे एक बार जरूर पूछोगे कि भाई आप कौन हो और आप मुझे मैसेज क्यों कर रहे हो। तो वो लड़की आपसे मैसेज पे बात करेगी कि हेलो, मैं कोई भी आपको एक्स्ट्रा नाम बता सकती है, जैसे मैं रिया हूं या मैं अंजलि शर्मा हूं और आप कैसे हैं। तो आपका उसका जो रिप्लाई है, स्वाभाविक रूप से आप उसका रिप्लाई यही देंगे कि मैं तो ठीक हूं, आप बताइए कैसे हैं। अब ये धीरे धीरे चैटिंग स्टार्ट हो जाएगी और ये चैटिंग धीरे धीरे चलती हुई आपको टेलीग्राम के एक ग्रुप में आपको ज्वाइन कराने के लिए ऑफर कर देगी कि आप एक काम कीजिए कि ये व्हाट्सएप है और व्हाट्सएप की पॉलिसियां हैं, इस पॉलिसी की वजह से कोई देख ना ले, या फिर एक काम कीजिए आप टेलीग्राम का एक मेरा ग्रुप है, इस ग्रुप में आप ऐड हो जाइए। या फिर आपसे वो मैसेज करते करते आपसे काफ़ी टाइम स्पेंड करेगी। यानी कि ये जो अभी Sextortion का scam जो हो रहा था, इसमें सिर्फ आपके पाँच ही मिनट में आपको video call के लिए तैयार कर लिया जाता था। लेकिन इस scam में क्या है कि आपके साथ मैसेज जो चल रहे हैं या मैसेज जो करते हैं वो दो से तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन तक चलते हैं। या फिर ये scam का जो दूसरा जो तरीका है वो ये है कि टेलीग्राम पर ऐसे काफ़ी सारे ग्रुप्स हैं जिनमें हम लोग स्वाभाविक रूप से वैसे ही टाइम पास करने के लिए घुस जाते हैं, और उस ग्रुप में कुछ ऐसी लड़कियों के नाम से भी प्रोफाइल्स होती हैं, यानी कि नंबर्स होते हैं, उनके नाम के आगे लड़कियां लिखी हुई होती है, और वो आपको वहां से व्हाट्सएप नंबर आपके लेकर वहां पर आपको नंबर पे कॉल करती है, मतलब मैसेज करती है, या फिर आपसे उस चैटिंग में ही आपसे नंबर ले लेती हैं और पर्सनली आपसे चैटिंग के लिए रिक्वेस्ट करती है। तो यानी कि कुल मिला के आपको फेसबुक पर चैटिंग के लिए ले आती है और आपसे जो बात करती है वो बिल्कुल नॉर्मल बात होती है, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि वो आपको कोई अशब्द भाषा का प्रयोग कर रही है या फिर आप उसको अशब्द बोल रहे हो, यानी कि बिल्कुल एक नॉर्मल चलता है। लेकिन इसमें खेल क्या है, यानी कि ये scam हो कैसे रहा है, इस scam में लोग घबरा कैसे जाते हैं, वो ये समझने की बात है। जब आपकी उससे दो से तीन दिन जब बातचीत होती है, यानी कि मैसेज के जरिए, तो आपको ये लगने लग जाता है कि ये लड़की है, और उस लड़की ने या फिर लड़की की आड़ में उसका जो काम है कि आपको फंसाना है, वो आ, सारी चीजें वो प्रिपेयर करती रहती है कि जब आपकी चैटिंग चलेगी तीन से पाँच दिन जब चैटिंग होगी तो आप कई तरीके के विचार वहां पर शेयर करेंगे। हो सकता है कि आप बात करते करते अपने पर्सनल बारे में या अपनी लाइफ के बारे में या फिर फ्रेंडशिप के बारे में भी जिक्र करेंगे। और जैसे ये तीन चार दिन की चैटिंग आपकी उनके साथ हो जाएगी तो आपके पास एक मैसेज आएगा या फिर एक कॉल आएगा सीधा, और वो कॉल करने वाला व्यक्ति है वो उस लड़की का कोई परिचित बनकर फोन करेगा। वो या तो आपको ये कहेगा कि मैं इसका भाई बात कर रहा हूं, या फिर ये कहेगा कि मैं एक पुलिस का अधिकारी बात कर रहा हूं। अब आप कहेंगे कि हाँ जी बताइए, आप भाई अगर बात करें तो भी बताइए, अगर आप पुलिस के अधिकारी बनकर बात कर रहे हैं या पुलिस के अधिकारी हैं तो भी बताइए। तो वो सीधा सीधा आपसे कहेंगे कि आप मेरी सिस्टर से, आप मेरी बहन से, आप मेरी भतीजी से आप गलत बातें कर रहे हो और इस वजह से आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज करा रहा हूं और पुलिस आपके घर पे आ रही, आपको गिरफ्तार करेंगे क्योंकि आप लड़कियों को गलत गलत मैसेज भेजते हो। आप कहेंगे कि सर मैंने तो कोई मैसेज ही नहीं भेजा है, आपकी सिस्टर से मैंने कोई ऐसी गलत बात की नहीं है। तो वो आपको कई सारी चीजें सिखाने की कोशिश करेगा। वो कहेगा कि आपने मेरी सिस्टर से बात की है, आप बात क्यों कर रहे हो, और वो आपको इतना प्रेशरलाइज करेगा, आपको डराने की कोशिश करेगा, वो आपको पुलिस की धमकी देगा। और कई ऐसे केसेज भी आए हैं जिनमें पुलिस का कॉल भी आएगा कि एक लड़की ने आपके खिलाफ कंप्लेंट की है, उसके परिवार के सभी लोग यहाँ पे खड़े हैं और वो कह रहे हैं कि आप उसकी सिस्टर को या फिर आप उस लड़की को गलत गलत मैसेज कर रहे हो। आप कहेंगे कि सर मैंने ऐसा कोई मैसेज नहीं किया, तो वो आपको, आप जहां रहते हैं वहां से काफी दूर का एड्रेस बताएंगे कि आप एक काम कीजिए, वहां एक पुलिस थाना है, वहां पे आ जाइए, या फिर आप अगर कुछ पैसा वैसा दे के अगर सेटलमेंट करना चाहते हो तो बता दो, मैं तुम्हारा राजीनामा करा दूं। यानी कि अब आप ये बात सुनकर कहेंगे कि सर राजीनामा अगर हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है, तो वो आपसे दस पाँच हजार रुपए की डिमांड करेंगे कि भाई दस पाँच हजार रुपए हमें दे दो या दस हजार रुपए दे दो, हम आपका ये केस है जो वापस ले लेंगे, नहीं तो आपको इस पुलिस स्टेशन में आना पड़ेगा और आमने सामने ही बात होगी। अब क्या है कि जो स्टूडेंट है, जो पढ़ाई कर रहा है, या फिर जिन लोगों को नॉलेज नहीं है, वो लोग पुलिस का नाम सुनकर, पुलिस के उस कॉल को देखकर बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं और वो बिना कुछ सोचे समझे उनके अकाउंट में पैसा जमा करा देते हैं। और पैसा जमा होने के बाद वो आपको हो सकता है एक बार और भी फ़ोन करे कि आप अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हो, आप उस चीज़ को बंद नहीं किया है, आप दोबारा उनको मैसेज कर रहे हो। आप वहां पर लाख कोशिश करेंगे उन्हें समझाने की कि मैंने आपको दोबारा मैसेज नहीं किया है, मैंने आपकी सिस्टर से कोई बात ही नहीं की है, आपकी सिस्टर ने मुझे मैसेज किया था। आप यहां तक कि स्क्रीनशॉट भी उनको भेज दोगे, लेकिन ये scammer है भाई, ये कोई वहां रियल उसका भाई नहीं है, ये scam है। और इस scam के अंदर आपको डराने के लिए प्रयास होगा, ना कि आपसे वहां पर ऐसी कोई बात होगी कि चलो ठीक है आगे से मत करना। और जब आप उन लोगों को पैसा दे दोगे उसके बाद वो आपसे कहेंगे कि ठीक है आज के बाद तुम दोबारा ऐसी हरकत मत करना, नहीं तो तुम्हारे खिलाफ पक्का मुकदमा हो जाएगा, तुम पक्का जेल चले जाओगे।
यानी कि ये scam इस तरीके से हो रहा है, ये एक Sextortion का नया अवतार है और Sextortion से कुछ हटके है। इसलिए ये समझने में हर आदमी की भूल हो जाती है कि यार ये scam उस अपराध की तरह नहीं है या फिर scammer तो नहीं लग रहा, क्योंकि जो बातचीत कर रहा है वो अपने आप को भाई बता रहा है, उसके बाद जो आपके पास कॉल आ रहा है वो पुलिस का एक अधिकारी बता रहा है, बाकायदा वो बोल रहा है कि आपके खिलाफ कंप्लेंट हुई है, एक पर्टिकुलर थाने का आपको नाम बता रहा है, एक पुलिस स्टेशन का नाम बता रहा है, आपको वहाँ बोल रहा है कि आप यहाँ आइए। तो ये सारी चीज़ देखकर आदमी घबरा जाता है और दूर का मतलब वो जो पुलिस स्टेशन है और आप जहां रहते हैं उसका डिस्टेंस होने की वजह से आप लोग उसे पैसा देकर अपना पीछा छुटवाने की कोशिश करते हैं और इसी वजह से आपको एक आर्थिक नुकसान होता है। आर्थिक नुकसान का मतलब ये होता है कि आपसे पैसों का नुकसान होता है। अब अगर ये scam आपके साथ हो चुका है या फिर आप इस scam में फंस गए हैं तो अब आपको करना क्या है, या फिर इस scam के अगर बचाव की बात करें तो आपको बचाव में कुछ बातें हैं जो ध्यान रखनी योग्य है, जो ध्यान रखनी चाहिए। कि एक सबसे पहली बात यह है कि अननोन लड़की के नाम से अगर आपके पास कोई मैसेज आ रहा है उसे इग्नोर करें, उसका रिप्लाई ना दें। एक दो मैसेज में आपने पूछ लिया कि भाई आप कौन हो, क्या मुझे जानते हो, जब वो कह दिया कि मैं जानता नहीं हूं, आपसे फ्रेंडशिप करना चाहता हूं, क्योंकि उन लोगों के जो फ्रेंडशिप करने के दावे किए जाते हैं या फिर आपको जो मैसेज में एक लड़की बनकर जो मैसेज किया जा रहा है उसमें उनका जो इंटेंशन है वो वैसे ही क्लियर हो जाता है कि वो चाहता क्या है। जब आप उसे एक दो मैसेज करेंगे तो वो बोलेंगे कि मैं आपसे दोस्ती करने के लिए आई हूं, दोस्ती करना चाहती हूं। तो अब ये समझ सकते हैं कि जब वो आपका परिचित नहीं है, आपको पहचानता नहीं है, आपकी कभी जान पहचान नहीं हुई है, तो फिर ऐसा आपके साथ क्यों हो रहा है? तो आपको उसी वक्त ये चीज समझना है कि कहीं ये सारी चीजें scam के लिए तो नहीं हो रही है। दूसरी बात, अगर आप बचाव की बात करें तो अननोन लड़कियों की, चाहे फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, चाहे व्हाट्सअप हो, और जब भी कोई लड़की आपको मैसेज कर रही है, रिक्वेस्ट कर रही है, उसे एक्सेप्ट ना करें और उसे इग्नोर करने की कोशिश करें। ऐसे टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन ना हो जहां पर कोई लड़की आपसे अपने नंबर शेयर करने के लिए बोल रही है। तो आप ये समझ लें कि ये लड़कियों की आड़ में बहुत सारा खेल आजकल यहाँ पर चल रहा है। साइबर ठगों ने लड़की को एक माध्यम बनाकर एक ठगी करने का एक तरीका अपनाया है कि बहुत जल्दी लोग लड़कियों के चक्कर में आकर फंस जाते हैं, इसलिए ये सारा बेनिफिट लड़कियों के नाम पर लेकर आप लोगों के साथ ठगी कर रहे हैं। अब अगर बात करें कि अगर फंस गए हैं तो आपको चार टॉपिक हैं जिन पे बिल्कुल फोकस करने की जरूरत है। अगर ये चार टॉपिक ही अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप इस scam में फंसे हुए हैं तो भी आपका वो scammer कुछ नहीं बिगाड़ सकता। उसका रीजन ये है कि आप उसको कुछ भी निकाल कर नहीं देने वाले हो। अब ये चार टॉपिक कौन-कौन से हैं? सबसे पहले बात कि आपको डरना नहीं है।
क्योंकि ये जो सारे खेल जो हो रहे हैं या जो भी scam हो रहे हैं, इसमें जो सबसे बड़ा जो नुकसान का कारण बनता है, इसमें पहला जो कारण है डरना, यानी कि आप लोग डर जाते हैं और डरने की वजह से ये आप पर हैवी हो जाते हैं। तो आपको सबसे पहले डरना नहीं है। अगर आपके साथ वो प्रेशर कर रहा है, आपके साथ वो प्रेशरलाइज हो रहा है, आपको ज़बरदस्ती बोल रहा है कि आपने ऐसे मैसेज किए, तो आप साफ बोल दीजिए कि ठीक है भाई, मैंने अगर मैसेज किया है तो आपको जो करना है कीजिए। अगर आप कहेंगे कि पुलिस केस हो गया तो ठीक है, पुलिस के पास मैं नहीं आ रहा, पुलिस मुझे गिरफ्तार करने के लिए आ जाएगी। क्योंकि अगर मैंने क्राइम किया है और मैंने कोई अपराध किया है तो फिर मेरी अगर गलती है तो पुलिस मुझे घर आके गिरफ्तार भी करेगी। तो इसलिए मैं तो नहीं आ रहा, आप जो आपको करना है। या फिर आप उस अधिकारी से, उस लड़के से ये मांग कर सकते हैं कि अगर आपने मेरे खिलाफ कोई ऑफेंस किया है तो आपको मेरे पास कॉल करने का राइट्स ही नहीं है। क्योंकि कभी भी जब कोई scam या Fraud होता है या फिर कोई भी अपराध होता है तो उसमें विक्टिम अगर एक्यूज को कॉल करता है, यानी विक्टिम का मतलब जिस व्यक्ति के साथ घटना हुई है और एक्यूज का मतलब कि जिस आदमी ने अपराध किया है, तो इसमें जो जिसके साथ अपराध हुआ है वो प्रार्थी कभी भी मुलजिम साइड से, यानी कि एक्यूज की साइड से उसको कभी भी मैसेज नहीं करता है, उससे कॉल नहीं करता है। अगर वो करता है तो यानी कि ये साजबाज का मामला होता है। इसमें जो विक्टिम है इसको भी सजा मिल सकती है। ये भारतीय कानून के अंतर्गत सजा का प्रावधान है, यानी कि आपस में दोनों एक दूसरे से साजबाज होकर ये इस तरीके की गतिविधि कर रहे थे। तो यानी कि आपको सबसे पहले जो ध्यान रखने योग्य बात है कि डरना बिल्कुल भी नहीं है। दूसरे नंबर को आपकी जो ध्यान रखने योग्य बातें हैं कि आपको उसका विरोध करना है कि आप जो कंप्लेंट करने की धमकी दे रहे हैं या फिर आप जो पुलिस से फोन करा रहे हैं, आप करा रहे हैं ये तो चलो ठीक है, लेकिन मैं इसकी कंप्लेंट दर्ज करा रहा हूं कि मेरे साथ आप इस तरीके से कर रहे हैं। और तीसरे नंबर अगर बात करें कि अगर वो आपसे राजीनामे के तरीके से या फिर आपको उस कंप्रोमाइज के लिए बोल रहे हैं और उसमें पैसे की अगर कोई डिमांड कर रहे हैं तो आपको पैसा बिल्कुल नहीं देना है, क्योंकि कंप्रोमाइज करने की जो बातें आपके सामने रखी जा रही है वो तो सिर्फ एक मौखिक बातें हैं, जबकि उनका इंटेंशन क्या है, उनका जो मेन मकसद क्या है, आपको लूटना है। अरे वो पैसे के लिए तो सारी चीजें हो ही रही है, तो अगर आप उसको पैसा देकर कंप्रोमाइज कर रहे हैं तो जो चीजें उनको जरूरत है वो चीजें उनको मिल रही है, तो इसलिए आपको पैसा नहीं देना है। पैसा दोगे तो आपका खुद का आर्थिक नुकसान होगा और जिसकी भरपाई आप खुद देख सकते हैं या समझ सकते हैं कैसे होती है। और तीसरे नंबर के अलावा अगर चौथे नंबर पर बात करें जो ध्यान देने योग्य बातें हैं उनमें कि अगर वो लड़का या वो लड़की या फिर कोई अधिकारी अगर आपको ज़्यादा प्रेशराइज कर रहा है, अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं, तो अब आपको करना क्या है कि एक cyber crime dot G O V dot in official website है cybercrime के रिलेटेड कंप्लेंट करने की। आपको कुछ भी नहीं करना है, बिना देरी किए हुए उस पर जाकर एक कंप्लेंट रजिस्टर करनी है और उसमें उस लड़की के नंबर, उस लड़के के नंबर और उस अधिकारी जो आपको बनकर कॉल कर रहा है उसके नंबर के साथ आपको ये सारी घटना जो आपके साथ हो रही है वो संक्षिप्त में वहां पर लिखनी है और उसकी एक कंप्लेंट दर्ज करानी है। पुलिस अपने आप उनसे बात कर लेगी और आप पर इस तरीके के कोई आरोप अगर लगा भी रहा है तो भी आपका पूर्णतः उसमें सुरक्षित तरीके से बाहर निकलने का एक रास्ता बन जाएगा, यानी कि आप बाहर निकल जाओगे, आप सुरक्षित हो जाओगे। तो आप इन सारी चीज़ों को फॉलो कर कर इस scam से बच सकते हैं। ये Market में बिल्कुल नया है, अभी इस पर कोई भी वीडियो नहीं बना हुआ है, इसलिए मैं आपको पहले सबसे पहले वीडियो बनाकर ये बता रहा हूं कि इस तरीके का एक Market में आया है scam और इस scam में कुछ लोग फंसे भी हैं जिनसे पर्सनली मेरी बात हुई है और उन्होंने पूरी घटना को मेरे साथ शेयर भी किया है और इसमें साइबर क्रिमिनल से मैंने बात भी की है। जब बात उनसे हुई तो उनका जो अंदाज था वो ना किसी साइबर क्रिमिनल की तरह लग रहा था, वो ऐसा प्रतीत हो रहा था या ऐसा उनका व्यवहार लग रहा था कि ये कोई रियल में इसकी बहन के साथ कुछ गलत हुआ है, किसी व्यक्ति ने गलत मैसेज किया है। लेकिन सारी जानकारी लेने के बाद ये जानकारी मिली कि उस scammer ने उनसे ढाई हज़ार रुपये लेने के बाद उसका पीछा छोड़ दिया और उन्हें दोबारा से कभी फ़ोन नहीं किया। तो आप इस तरीके के अगर scam में फंसे हुए हैं तो अपना बचाव इस तरीके से कर सकते हैं और अगर आप इस चीज़ से बिल्कुल भी अवेयर नहीं है तो आप इस वीडियो को देखकर अवेयर हो सकते हैं कि ऐसा भी एक अपराध नया आया है जिससे हमें कैसे बचना है। दोस्तों, आप हमारे द्वारा दी हुई जानकारी को देखकर काफ़ी रिलैक्स महसूस करते हैं या फिर आपको हमारी जानकारी पसंद नहीं आती है, इस चीज़ की जानकारी आप हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताएंगे ताकि हम हमारे वीडियो में कुछ अपडेट करें, यानी कि कुछ नया आपको दिखाने की या लाने की कोशिश करें और इससे हमें भी ये पता लगे कि हमारे वीडियो हमारी ऑडियंस को कितने पसंद आ रहे हैं। तो दोस्तों, आज की ये जानकारी जो है मैंने आपको जो शेयर की है वो आपको कैसी लगी, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप एक कमेंट करके ये ज़रूर बताना कि हम जो आपको जानकारी दे रहे हैं वो आपको लग कैसी रही है। दोस्तों, आज का ये वीडियो बस यहीं तक ही था और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब सर्वप्रथम कर लें और इस वीडियो को लाइक शेयर करें ताकि आपके उन सभी फ्रेंड्स या परिचित लोगों के पास ये वीडियो पहुंचे और उन्हें पता लगे कि Market में अभी नया कुछ scam आया है जिससे भी हमें कैसे अवेयर होना है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।